हेलो प्यारे स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सब? बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई भी चल रही होगी। हम उम्मीद करते हैं कि आप और आपका परिवार पूरा स्वस्थ होगा। चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। हम लोग कल वाले क्लास में हमने देखा था किंगडम एनिमिलिया का पहला लेक्चर क्लास। हम लोगों ने पहले लेक्चर क्लास में स्पेशली आपको एक किंगडम एनिमिलिया के सारे के सारे कैरेक्टर्स और उनके हैबिट्स के बारे में बता दिया था। तो हैबिटेट आपने देख लिया था सही तरीके से, और आज हम लोगों ने आप लोगों के लिए डिजाइन किया है स्पेशली यहाँ पे लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, कि हमारे जो एनिमल्स होते हैं वो पांच टाइप के लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन को या ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन को दिखाते हैं। उनकी बॉडी फाइव टाइप्स की, एनिमल की जो बॉडी होती है वो फाइव टाइप्स के ऑर्गेनाइजेशन से मिलकर बनी होती है। आखिरकार ये फाइव टाइप्स के ऑर्गेनाइजेशन होते कैसे कैसे हैं, कैसे किसके बारे में क्या क्या एग्जाम्पल्स आते हैं और उनके बॉडी में कैसे सेल्स होते हैं, कैसे टिश्यू बनते हैं, कैसे ऑर्गन बनते हैं, सबके बारे में डिटेल करेंगे आज की क्लास में। छोटा सा क्लास होने वाला है, नोट्स को बना लीजिएगा। आपके लिए ये पूरे पूरे बीएससी M.Sc में तो है ही, M.Sc एंट्रेंस एग्जामिनेशन, बीएससी और क्लास इलेवेंथ का कोई बच्चा होगा, ट्वेल्थ का बच्चा होगा, यानी कह सकते हो कि बायोलॉजी पढ़ने वाले किसी भी स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियो काफी बेस्ट है। ये मत ध्यान दीजिएगा कि हम M.Sc को पढ़ा रहे हैं तो आप M.Sc को ही इसको शेयर कर दीजिएगा। किसी के बारे किस कोई भी स्टूडेंट्स होगा, आप इसको पढ़ने के बाद ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन को सही तरीके से रिकमेंड कर पाएंगे किसी भी एनी स्टूडेंट्स को। आप कोचिंग पढ़ा रहे होंगे, आप बड़े बच्चे हैं, बीएससी कर रहे हैं, M.Sc कर रहे हैं, तो आप किसी न किसी को पढ़ा रहे होंगे, ठीक, टीचर बनेंगे तो पढ़ाएंगे। तो ये वीडियो आपके लिए वैसे इंपॉर्टेंट है जितना आपकी परीक्षाओं के लिए, तो पढ़ाने के लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो सही तरीके से वीडियो को कंप्लीट कर लीजिएगा। हमारे ऐप के बारे में आपको नहीं पता होगा तो हमारा डिस्क्रिप्शन चेकआउट करके स्पेशली ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं आप लोग। वैसे भी ये वीडियो आप ऐप के ऊपर मिलती है तो ऐप को आप शेयर कर सकते हैं, आपको लिंक वहां पे प्रोवाइड हो जाती है। तो चलते हैं, आज हम लोग दूसरे लेक्चर क्लास को डील करते हैं। दूसरे लेक्चर क्लास में हमको पढ़ना क्या है, लेबल्स पढ़ना है या, या कह सकते हो ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, कि हमारे पास ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कैसा होता है, बॉडी का संगठन कैसे होती है हमारे किसी भी एनिमल यानी जंतु के अंतर्गत। तो हमारे पास यहाँ फाइव टाइप्स के ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिलता है। तो पहला हमारे पास ऑर्गेनाइजेशन यहाँ मिल रहा है ए सेलुलर। क्या होता है? ए सेलुलर या हमारे पास प्रोटोप्लाज्मिक लेवल होते हैं। क्या होते हैं? प्रोटोप्लाज्मिक लेवल होते हैं। तो भाई देखो, प्रोटोप्लाज्मिक लेवल का मतलब है कि यहां पे पाए जाने वाले जितने भी एनिमल्स होंगे, क्या प्रोटोप्लाज्मिक या ए सेलुलर जितने भी ऑर्गेनिज्म होते हैं, यानी यूनिसेलुलर, ठीक, यूनिसेलुलर और यूकैरियोटिक, ध्यान देना, यूकैरियोटिक और यूनिसेलुलर जितने भी ऑर्गेनिज्म होते हैं वो प्रोटोप्लाज्मिक ऑर्गेनाइजेशन को दिखाते हैं। तो कहता क्या है, ऑल the activities, यानी इनके बॉडी में जितने भी एक्टिविटीज होते हैं और जितने भी फंक्शंस होते हैं वो स्पेशली किसके द्वारा होते हैं, एक सेल के द्वारा होते हैं। और यही एक ही सेल आगे चल के क्या बनाता है, एक बॉडी का फॉर्मेशन करता है। जैसे हमारे जितने भी प्रोटोजोआन्स होते हैं, जितने भी हमारे एसेलुलर प्रोटिस्ट होते हैं, उनकी बात करें। एग्जाम्पल में आप अमीबा को रख सकते हैं, क्या अमीबा रख सकते हैं। अमीबा की बॉडी ऐसे दिखाई दे रही है, क्या अमीबा की बॉडी ऐसे दिखाई दे रही है, क्या है ये हमारे पास अमीबा की बॉडी है, क्या है अमीबा की बॉडी है, ये हमारे पास अमीबा की बॉडी है। और ये हमारे पास क्या है, यहाँ पे पाया जा रहा है हमारे पास क्या, प्रोटोप्लाज्म पाया जाएगा, ठीक, क्या प्रोटोप्लाज्म अंदर पाया जा रहा है। और ये जो है वो प्रोटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन है, यानी एक सेल एक मेम्ब्रेन और पूरी पूरी बॉडी, यानी वन मेम्ब्रेन पाया जाएगा, ठीक, इसका प्रोटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन पाया जाएगा। उसी प्रोटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन के वजह से ही हम लोग इसे क्या बोलते हैं, स्पेशल प्रोटोप्लाज्मिक लेवल बोलते हैं। आगे बात करते हैं दूसरे नंबर पे हमारे पास क्या आता है, सेलुलर लेवल, यानी इसको बोलते हैं कोशिकीय स्तर। आखिर क्या है भैया, यहाँ पे बोलता है कि जो एनिमल्स होते हैं वो बने होते हैं कैसे, डिफरेंट टाइप्स के नहीं, यहाँ पे मेड मेनी सेल्स, यानी अलग-अलग सेल के ढेर सारे सेल्स के बने होते हैं, लेकिन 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 उनकी बॉडी जो होती है, उनके बॉडी में कोई भी टिश्यू जो होता है वो डिफाइन नहीं होता है, और डिफाइन भी नहीं होता, और उनका कोई भी कोऑर्डिनेशन भी नहीं होता, यानी उनका समन्वय भी नहीं हो पाता है। जैसे एग्जाम्पल्स में हमारे पास जितने हमारे मीसोजोआन्स एंड स्पंज होते हैं, यानी पोरीफेरा के जितने भी एनिमल्स होते हैं, चाहे हाइड्रा की बात करें, लिकोसोलोनिया की बात करें, सारे के सारे किसमें आ जाएंगे, इसी स्पंज में आ जाएंगे। इनमें हमारे पास जो एनिमल्स होते हैं वो मल्टी सेलुलर होते हैं। कैसे होते हैं, मल्टी सेलुलर होते हैं, यूकैरियोटिक मल्टी सेलुलर। लेकिन मल्टी सेलुलर होने के बावजूद भी इनमें जो नंबर ऑफ सेल्स होते हैं वो काफी कम होते हैं, और नॉन ऑर्गेनाइज होने के वजह से, ठीक, नॉन ऑर्गेनाइज होने के वजह से और नॉन कोऑर्डिनेशन होने के वजह से वो किसी भी टिश्यू का फॉर्मेशन नहीं कर पाते हैं। आगे बोलता है क्या स्टूडेंट, अगले नंबर तीसरे हमारे पास आता है, यहाँ पे होता है टिश्यू, सेल टिश्यू लेवल। क्या, सेल टिश्यू लेवल। यहाँ पे जो ऑर्गेनिज्म बनता है, क्या जो एनिमल बनता है वो मेनी सेल्स यानी ढेर सारे सेल्स बनते हैं, लेकिन ये जो सेल्स होते हैं वो कोऑर्डिनेट होते हैं, कोऑर्डिनेट होते हैं, कोऑर्डिनेट होके स्पेशली क्या करते हैं यहाँ पे प्रीफॉर्म ए स्पेसिफिक फंक्शंस, यानी सब लोग कोऑर्डिनेट होके स्पेशली तैयार करते हैं, स्पेशली फंक्शंस को तैयार करते हैं, यानी सबके स्पेशल स्पेशल फंक्शंस होंगे जितने भी यहाँ पे टिश्यू बनेंगे, ठीक। और बोलता क्या है यहाँ पे specially, they form four types tissues, यानी चार प्रकार की टिश्यू मिल जाएंगी। तो भैया ये वाली जो लाइन है इनको आप इंपॉर्टेंट करके नोट कर लीजिएगा कि हमारे पास फोर टाइप्स के पहले जो टिश्यू बनते हैं वो कौन-कौन होते हैं, वो किस ऑर्गेनाइजेशन में देखने मिलता है। तो सेल टिश्यू लेवल में हमको फोर टाइप्स के से यहाँ पे टिश्यू बनेंगे। पहला हमारे पास क्या है, पहला टिश्यू बनता है यहाँ पे हम लोग बोलते हैं एपिथेलियल टिश्यूज। दूसरा हमारे पास बनता है जिसको बोलते हैं यहाँ पे कनेक्टिव टिश्यूज। तीसरा हमारे पास बनता है जिसको बोलते हैं मस्कुलर टिश्यूज। चौथा हमारे पास बनता है जिसको बोलते हैं नर्वस, क्या, नर्वस टिश्यूज। यानी नर्वस सेल्स के टिश्यूज भी बन जाएंगे, मस्कुलर भी बन जाएंगे, कनेक्टिव भी बन जाएंगे एंड एपिथेलियल बन जाएगा। तो नंबर फर्स्ट पॉइंट से कि पहला ऐसा कौन सा से ऑर्गेनाइजेशन था या ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन था जिसमें हमको ये कह सकते हो कि मस्कुलर देखने के लिए मिला था या फिर आ, हमारे पास नर्वस सिस्टम मिला था। ये लाइन आप नर्वस सिस्टम वाला कई बार पूछा है मल्टीपल चॉइस में, तो नर्वस सिस्टम पता करिएगा, मतलब बताइएगा। और बोलता है their body are made of only two, क्या, ओनली टू जर्म लेयर। भैया यहाँ पे दो दो जर्म लेयर भी आ जाएगा, कौन कौन, एक्टोडर्म और इंडोडर्म। यानी इनकी बॉडी इन चार टिश्यू के होने के वजह के बाद भी इनमें जर्म लेयर, जितने भी हमारे जर्म होते हैं यानी जनन स्तर जो होते हैं वो भी बन जाएंगे। कौन कौन भैया, एक्टोडर्म बन जाएगा और हमारे पास इंडोडर्म बन जाएगा। तो ये लाइन भी याद रखना, पूछता है कभी कभी, ठीक। और आगे बोलता है, आगे डिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स होते हैं। कैसे होते हैं भैया, डिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स होते हैं। जितने भी हमारे सिलेंट्रेटांट होते हैं, हमारे पास निडेरिया होता है, सारे के सारे निडेरिया एंड सिलेंट्रेटा के जितने एनिमल्स होते हैं वो हमारे कैसे होते हैं, डिप्लोब्लास्टिक एनिमल होते हैं। कैसे होते हैं, डिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स होते हैं। इनमें कौन कौन, दो लेयर होगा, एक्टोडर्म और इंडोडर्म। चार से चार टिश्यू पाए जाएंगे, कौन कौन, तो यहाँ पे एपिथेलियल, कनेक्टिव, मस्कुलर और नर्वस। ये आप पॉइंट्स को याद रखेंगे, भूलेंगे नहीं। मेन मेन पॉइंट्स हैं, नोटिस करिएगा शॉर्ट फॉर्म में, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स। हमारे पास अगले नंबर पे कौन आ रहा है, अगले नंबर पर आ रहा है टिश्यू ऑर्गन लेवल। क्या, टिश्यू ऑर्गन लेवल। इसको क्या बोलते हैं, बोलता है देयर और अरेंज, यानी क्या होगा, अरेंज्ड होगा, स्पेशली अरेंज होके क्या बनाएगा, ऑर्गन्स का फॉर्मेशन करता है। क्या करता है, ऑर्गन्स का फॉर्मेशन करते हैं। और यहां पे ध्यान देने वाली बात यह है कि जितने भी ऑर्गन्स बनते हैं वो स्पेशली टू कैटेगरी के होते हैं। कैसे होते हैं, टू कैटेगरी के होते हैं, फंक्शंस के बेसिस पे, स्ट्रक्चर्स के बेसिस पे। यानी जिसकी भी स्ट्रक्चर सेम, जिस भी टिश्यूज की स्ट्रक्चर सेम है, उनको मिला के हमने एक फॉर्म में रख दिया, ठीक, वो आपके ऑर्गन बना लेंगे। या फिर जितने भी फंक्शंस एक जैसे टिश्यू करते हैं हमने उनको एक जगह मिला के रख दिया, यानी फंक्शंस के बेसिस पे हम टिश्यूज को एक साथ मिला के ऑर्गन बना सकते हैं, या फिर स्ट्रक्चर्स के बेसिस पे हम लोग किसी भी टिश्यूज को मिला के ऑर्गन बना सकते हैं। और सबकी अलग-अलग क्या होगी, स्पेशल सबकी फंक्शंस होती है। ये लाइन आप याद रखना। बोलता क्या है यहां पे, थर्ड सेलुलर, क्या बोलता है, third cellular germ layer present होता है। क्या होता है, third cellular germ layer present होता है भैया। कौन कौन होगा यहाँ पे, विटामिन the ectoderm endoderm, यानी हमारे पास एक्टोडर्म, जैसे ये भैया हो गया ऐसे, ये हमारे पास क्या हो गया, हमने इसको बोला कि ये हमारे पास है, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, एक्टोडर्म बोलेंगे। क्या, एक्टोडर्म हो गया। अब इसके बीच में हमारा एक लेयर हो गया जिसको हमने क्या बोला, जिसको हमने बोला ये भैया क्या है, इंडोडर्म है। क्या है ये, इंडोडर्म है। और इसी के बीच में एक लेयर और प्रेजेंट हो जाएगी जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, जिसे हम लोग बोलते हैं मीसोडर्म। क्या बोलेंगे इसे, मीसोडर्म बोलेंगे। यानी तीनों लेयर यहां पे आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, ठीक। तो कौन कौन, एक्टोडर्म और इंडोडर्म के बीच में मीसोडर्म मिल जाएगा। और इसके इस, इस एनिमल्स को क्या बोलते हैं, ट्राइब्लास्टिक एनिमल बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ट्राइब्लास्टिक एनिमल बोलते हैं। एग्जाम्पल में जितने भी प्लेटाहेलमिन्थीज होते हैं, क्या प्लेटाहेलमिन्थीज जितने भी होते हैं, सारे के सारे जो प्लेटाहेलमिन्थीज होते हैं वो हमारे पास ट्राइब्लास्टिक कह सकते हो कैटेगरी को रिप्रेजेंट करते हैं, या फिर टिश्यू ऑर्गन लेबल्स को कैटेगरी करते हैं। यहाँ पे आपके ढेर सारे ऑर्गन सिस्टम, क्या यहाँ पे ढेर सारे ऑर्गन बन के तैयार हो जाते हैं। जैसे हमारे पास एक्सक्रीटरी ऑर्गन बन के तैयार हो जाता है, हम उनके बॉडी के अंदर जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हैं वो छोटे-छोटे बन के तैयार होते हैं जीनोफोर्स के फॉर्म में, ठीक, और उनमें रिस्पिरेटरी और सिस्टम्स बन के छोटे-छोटे तैयार हो जाते हैं, ठीक। तो उस चीज को आप ध्यान देना। अब आगे बोलता क्या यहाँ पे अगला पॉइंट है जिसको बोलते हैं ऑर्गन सिस्टम, बढ़िया वाला, ठीक। अब बोलते हैं this is the यहाँ पे हाईएस्ट लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। पहली बार बोल दिया भैया फर्स्ट लाइन में क्या बोला है, हाईएस्ट लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। भैया जो हमारे पास ऑर्गन सिस्टम है वो हाईएस्ट लेवल होगा, यानी सबसे उच्च क्वालिटी वाला होगा, उच्च गुणवत्ता वाला होगा। उच्च गुणवत्ता वाले में साथ साथ यहाँ पे जो एनिमल्स होगा वो मल्टी सेलुलर होता है, एंड इनके बॉडी में क्या होते हैं, ऑर्गन आपस में क्या होते हैं, एसोसिएट हो जाते हैं, मिल जाते हैं। मिलने के बाद क्या बनाते हैं वो डायरेक्टली स्पेशली यहाँ पे हमारे पास सिस्टम को बना लेते हैं। और ये स्पेशल जो सिस्टम्स होते हैं वो स्पेशली सिस्टम जो होते हैं वो स्पेशल फंक्शंस भी करते हैं। जस्ट लाइक हमारे पास एग्जांपल में क्या हो जाएगा, राउंड वर्म टू मैमल्स, यानी राउंड वर्म से लेकर एस्केहेलमिन्थीज से, देखो हमने क्या देखा था प्लेटाहेलमिन्थीज, एस्केहेलमिन्थीज के बाद वाले जितने भी एनिमल्स हैं हमारे तक सारे के सारे कैसे हैं, इसी ऑर्गन सिस्टम ऑर्गेनाइजेशन को दिखाते हैं। यहां भी आपको क्या मिलेगा, यहां भी आपको मिल जाएगा, ये हमारे पास तीनों लेयर होंगे, ट्राइब्लास्टिक होते हैं, मतलब यहां से हमारे पास एक्टोडर्म जो होगा, यानी क्या एक्टोडर्म पाया जाएगा हमारे अंदर। यहां पे क्या होगा, इंडोडर्म पाया जाएगा, क्या होगा, इंडोडर्म पाया जाएगा। इसके बीच में हमको क्या मिल जाएगा, यहाँ पे इसके बीच में हमको मिल जाएगा मीसो कहते हैं इसको, मीसो आ, क्या मीसोडर्म मिल जाएगा।
मीसोडर्म, यानी तीनों लेयर देखने के लिए मिलेगा स्पेशली इनमें भी। और जो टिश्यूज होते हैं, टिश्यू का फॉर्मेशन भी, जितने भी टाइप्स के टिश्यू हैं सारे के सारे टाइप्स के टिश्यूज आपको इस वाले फॉर्म में देखने के लिए मिल जाएगा। ये छोटा सा क्लास रहा, हमने इस क्लास में यही देखा कि हमारे जो ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो किस फॉर्म में कंप्लीट करते हैं अलग-अलग एनिमल्स में। तो यहां से चार या पांच मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस और आपके लिए एक छोटा सा बारह मिनट का वीडियो मैं आपको रिकमेंड करता हूं शॉर्ट फॉर्म में, कहीं खोलिएगा, देखकर सही तरीके से आप नोट्स को बना सकते हैं। मिलते हैं नए वाले क्लास में नए वीडियो के साथ, तब तक आप सब अपना ख्याल रखेंगे। Take care, bye bye and जय हिंद।